So hey guys, welcome back to another video. This is Ayush and आज मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं the all new 2020 Kia Sonet के Dimensions, वेरिएंट और Specifications के बारे में। आपको कौन से इंजन ऑप्शंस कौन से वेरिएंट में मिलेंगे, इस गाड़ी के डायमेंशन क्या हैं, ये लीड हुए हैं और ये डिटेल मैंने आप लोगों के साथ में मेरी वेबसाइट indiantorque.com और Instagram पे शेयर कर दी थी। दिन में ही शेयर कर दी थी, बट बहुत सारे मैसेजेस आए, बहुत सारे लोगों को कुछ डाउट्स थे। That's why मैंने सोचा कि इसके ऊपर वीडियो बना दी जाए और आप लोगों के सारे डाउट्स भी क्लियर कर दी जाए। तो अगर आप लोग Instagram पर कनेक्ट नहीं हैं तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जाके वहाँ पर कनेक्ट ज़रूर से हो जाइए। सो स्टार्ट करते हैं डायमेंशन से एंड मैं इसको वेन्यू से कंपेयर करूंगा कि यहाँ पर वेन्यू से ये कितनी बड़ी है या छोटी है, किस मामले में कहाँ पर जो है ये आगे पीछे हो रही है, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा आज जैसे ही मैंने ये पोस्ट डाली थी वेन्यू से रिलेटेड बहुत सारे कमेंट्स लोगों के आए थे। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं आप लोगों के सामने एक चार्ट रख दे रहा हूँ जिसमें आप लोगों को ऊपर वाला जो चार्ट है वो kia Sonet का है, नीचे वाला जो चार्ट है वो वेन्यू का दिखाई देगा। तो kia Sonet की डायमेंशन जो है आप लोग देख रहे हैं, लेंथ है 3995 mm जो कि ऑलमोस्ट सिमिलर है Hyundai Venue के ही। हाइट की अगर बात करें तो kia Sonet का ये एक प्लस पॉइंट निकल के आ जाता है, 1647 mm की हाइट है। वहीं वेन्यू की अगर बात की जाए तो 1590 mm की ही हाइट यहाँ पर मिलती है। विड्थ की बात की जाए तो 1790 mm की मिल जाती है। वेन्यू की विड्थ कम है 1770 और ये कम विड्थ जो है पीछे कम स्पेस भी आपको प्रोवाइड करती है Hyundai Venue में, तो थोड़ा सा विड्थ जो है वो बड़ी है, वो काफ़ी अच्छी बात है। व्हील बेस की बात करें तो दोनों ही गाड़ियों में 2500 mm का व्हील बेस है जो कि ऑलमोस्ट सिमिलर है। बूट स्पेस की बात करें तो वेन्यू में आप लोगों को जो है 350 लीटर का ही मिलता है, वहीं kia Sonet में आपको 392 लीटर का बूट स्पेस मिल जाया करेगा, तो ये बहुत ही अच्छी बात हो जाएगी। Ground Clearance Venue का कंफर्म है 195 mm का है, बट अगर kia Sonet की बात करें तो वो भी कंफर्म नहीं है, बट ऐसा माना जा रहा है 211 mm का जो है Ground Clearance इस गाड़ी का है। ये जो इन्फॉर्मेशन है मुझे कई सोर्सेज से मिली है और वो ट्रस्ट वर्दी सोर्सेस हैं तो उस पर ट्रस्ट किया जा सकता है। बट फिर भी मैंने वहाँ पर एक स्टार लगाया हुआ है कि अगर थोड़ा सा भी एक दो एम एम का भी ऊपर नीचे होता है और ये वीडियो कभी कोई बाद में देखे तो उसका ये नहीं लगे कि ये वीडियो के अंदर गलत इन्फॉर्मेशन दी गई है। That's why मैंने यहाँ पर ये पॉइंट क्लियर कर दिया है। अब चलते हैं आगे और Specifications के बारे में जान लेते हैं कि किया जो सेल्टोस के अंदर प्रोवाइड कर रही है इतनी वाइड रेंज, और वही आप लोगों को अब जो है सोनेट में भी देखने को मिलेगी। यहाँ पर भी आपको कई सारे वेरिएंट्स और कई सारे इंजन ऑप्शंस जो हैं वो देखने को मिलेंगे। तो अब इस चीज़ को समझने के लिए मैंने इसको थोड़ा सा आप लोगों के लिए मैच्योर बनाया है कि कौन से इंजन में कौन सा वेरिएंट आएगा। मैं ऐसा नहीं करूँगा कि आप लोगों को सारे पहले पेट्रोल बता दिए फिर डीजल बता दिए, फिर बोल रहा हूँ कि एक एक इसमें आ रहा है, आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे। तो आप लोगों का ही कंफ्यूज दूर करने के लिए वीडियो बनाई है। तो यहाँ पे सबसे पहले स्टार्ट करते हैं 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन जो आएगा उसमें कौन कौन से वेरिएंट और कौन कौन से गियरबॉक्स का ऑप्शन होगा। फिर चलते हैं दूसरे इंजन की तरफ।
तो 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन में आप लोगों को 83 PS की पावर, 150 न्यूटन मीटर का टॉर्क, 5 स्पीड का मैनुअल गियरबॉक्स मिलेगा और तीन वेरिएंट HTE जो कि बेसिक वेरिएंट होगा, HTK और HTK plus. तो ये तीन वेरिएंट के अंदर आपको ये इंजन जो है वो कंपनी ऑफर करेगी और डेफिनेटली ये टेक लाइन के अंदर ही होगा, GT line में तो होने से रहा। नेक्स्ट आगे चलते हैं, 1 लीटर टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन ये आपको कहाँ पर मिलेगा? तो पेट्रोल की जो 1 लीटर, तो यहाँ पर आप लोगों को पावर 120 PS की मिल जाती है, टॉर्क 172 न्यूटन मीटर का। गियर बॉक्स इसमें 6 स्पीड का IMT gear box मिलेगा, मैनुअल नहीं मिलेगा, और 7 स्पीड का DCT gear box मिलेगा। अब अगर आप IMT purchase करते हैं तो इसमें आप लोगों को HTK plus, HTX, HTX plus, GTX plus. वहीं अगर आप DCT जो गियर बॉक्स है उसको चूज़ करते हैं तो उसका ऑप्शन आपको HTX plus और GTX plus वाले वेरिएंट में देखने को मिलेगा। Last but not least 1.5 litre diesel engine जो कि वेन्यू में देखा गया था, वो इंजन इस गाड़ी में आप लोगों को 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ मिलेगा। स्पेक्स भी same 100 PS to 40 newton metre. But जब बात आ जाती है डीजल ऑटोमेटिक की, तो यहाँ पर आपको वेन्यू के अंदर वो चीज़ ऑफर नहीं की जाती है, बट किया ने सोनेट के अंदर वो दिया है ऑप्शन। यहाँ पर वो दूसरी ट्यूनिंग के साथ में ये 1.5 लीटर डीजल इंजन मिलेगा जो कि आपको 6 स्पीड टॉर्क कन्वर्टर यूनिट के साथ में मिलेगा। और ये जो टॉर्क कन्वर्टर ऑटोमेटिक गियरबॉक्स है ये बहुत ही रिफाइन जो है गियरबॉक्स होता है। सिटी में चलाएं चाहे आप हाईवे पे लेके जाएं, दोनों ही जगह काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है। तो ये जो इंजन है आपको सेल्टॉस के अंदर देखने को मिलता है, वही स्टेट ऑफ ट्यूनिंग के अंदर यहाँ पर KIA Sonet में भी देखने को मिलेगा। तो पावर की अगर बात की जाए तो 115 PS की पावर, टॉर्क 250 न्यूटन मीटर का और 6 स्पीड का automatic torque converter gearbox HTK plus और GTX plus variant में आपको मिलेगा। तो ये तीनों चारों जो इंजन ऑप्शंस हैं आप लोगों को बताएं, जैसे डीजल में भी अगर देखा जाए तो इंजन तो एक ही है, उसकी जो ट्यूनिंग है वो अलग-अलग हिसाब से की गई है, तो वो एक अलग मैटर हो गया। फिर 1 लीटर का टर्बो चार्ज इंजन हो गया एंड 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन जो नॉर्मल है, नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन है, वो हो गया। वहीं बहुत सारे लोग ये कंफ्यूज होंगे कि अब ऑटोमेटिक पेट्रोल का अच्छा है, डीजल का अच्छा है, कौन सा लें कौन सा नहीं लें। तो एक छोटा सा आप लोगों को एज एन समरी जो है यहाँ पर मैं आपके ये भी डाउट्स क्लियर कर देता हूँ। आज कुछ मैसेजेस आए मेरे पास में। तो पेट्रोल में अगर आप लोग ले रहे हैं गाड़ी, वहाँ अगर आप लोगों को 1.2 लीटर लेना है तो मैनुअल आपको गियरबॉक्स ही ऑप्शन मिलेगा। अगर आप लोगों को 1 litre turbo charge petrol engine purchase करना है और सिटी में ज़्यादा चलना है, 70% से ज़्यादा रन अगर आपका सिटी में है, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा I M T gearbox best है, चाहे उसको आप हाईवे पे लेके जाओ चाहे आप सिटी में चलाओ। बट अगर आपका रनिंग हाईवे पे ज़्यादा है, 70% या उससे ज़्यादा है, तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि D C T gearbox लें। उसका एक अलग मज़ा है चलाने का, वो स्पोर्टी कैरेक्टर मिलता है आपको।
उन सब बातों का एक अलग मज़ा हो जाता है। वहीं अगर डीजल इंजन लेना है तो चाहे आप सिटी में चलाएं चाहे आप हाईवे पे चलाएं, मैनुअल लेना चाहें या टॉर्क कन्वर्टर लेना चाहें, आपकी जो मर्ज़ी है वो आप ले सकते हैं। दोनों ही इन जो गियर बॉक्स हैं वो बहुत ही अच्छे हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप ऑटोमेटिक टॉर्क कन्वर्टर चलाना पसंद करेंगे या मैनुअल गियर बॉक्स जो है अपने गियर शिफ्ट करना पसंद करेंगे। KIA Sonet के जो ड्राइव रिव्यू के क्वेश्चंस हैं वो भी आप मुझे नीचे कर सकते हैं, कमेंट में बता सकते हैं। एंड KIA Sonet से रिलेटेड अगर आप लोगों को और भी डिटेल्स लेनी है, कुछ पढ़ना है, तो नीचे लिंक्स दी हुई है आर्टिकल्स की कुछ, वहाँ पर जाके आप लोग आराम से पढ़ सकते हैं। मैंने एक वॉक अराउंड रिव्यू लिखा है कि कहाँ पर क्या क्या चीज़ें कैसी कैसी फील होती है, वो भी आप पढ़ के जो है समझ सकते हैं और देखना चाहें तो देख भी सकते हैं, चैनल पर वीडियो अवेलेबल है। सो Guys, आज की वीडियो में इतना ही। अगर अच्छी लगी है लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाले बटन को प्रेस करिए। मैं कार्स बाइक स्कूटर्स की न्यूज़ रिव्यूज़ कंपैरिजन वाली वीडियो रेगुलर अपना चैनल पर लेके आता रहता हूँ। मिलते हैं कल ऐसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए guys bye bye, have a nice day and have friends, drive safe.